प्रार्थना मसीही जीवन का एक बहुत ही विशेष अंग है। बिना प्रार्थना के हम परमेश्वर से बातें नहीं कर सकते। जब भी हम परमेश्वर का वचन पढ़ते हैं, परमेश्वर हमारे साथ बात करता है अपने वचनों के द्वारा। और जब हम प्रार्थना करते हैं, अपने निवेदन, धन्यवाद, स्तुति करते हैं, तो हम परमेश्वर के साथ बातें करते हैं और हमारा जो कम्युनिकेशन है, वार्तालाप आत्मा में वो चलता रहता है। ये बहुत ज़रूरी है जब भी हम प्रार्थना करें, आत्मा में करें, समझदारी के साथ करें, क्योंकि पहला कुरिन्थियों उसके चौदह और पंद्रह में लिखा हुआ है कि मैं प्रार्थना करूँगा तो आत्मा के साथ करूँगा और बुद्धि के साथ भी करूँगा। सो प्रार्थना हमारे मसीही जीवन का एक अटूट अंग है और इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम दिल से दिल मिला करके प्रभु परमेश्वर के सामने प्रार्थना करें। अब हमारे देश में, हमारे समाज में, हमारे इस दुनिया में कई प्रकार की प्रार्थना की रिक्वेस्ट पाई जाती है। और विशेष करके आप जानते हैं आजकल जो कोरोना वायरस का जो कहर जगह-जगह समाज में, परिवार में, एक व्यक्तित्व में और देश में, पूरी दुनिया में फैला हुआ है, हम इनके लिए भी प्रार्थना करें, अपने देश के प्रधानों के लिए भी प्रार्थना करें। अब जैसे उदाहरण के रूप में परमेश्वर के वचन में बहुत साफ रीति से लिखा हुआ है कि हम अपने देश के प्रधानों के लिए, जो मिनिस्टर्स हैं, उनके लिए हम प्रार्थना करें। मैं पढ़ूँगा पहला तिमोथी उसका दूसरा अध्याय, पहला तिमोथी उसका दूसरा अध्याय और एक से तीन पद। अब मैं सबसे पहले यह आग्रह करता हूं कि विनती, प्रार्थना, निवेदन, धन्यवाद सब मनुष्यों के लिए किए जाएं, राजाओं और सब ऊंचे पद वालों के लिए, इसलिए कि हम विश्राम और चैन के साथ सारी भक्ति और गरिमा में जीवन बिताएं। यह हमारे उद्धारकर्ता परमेश्वर को अच्छा लगता है और भाता भी है। तो हम देखते हैं यहाँ पर परमेश्वर के वचन में बहुत साफ रीति से लिखा हुआ है कि हम अपने देश के प्रधानों के लिए, मिनिस्टर्स के लिए जो इंचार्ज है, minister, chief minister, DM, president और भी जो राष्ट्रपति हैं हमारे, हम उन सबों के लिए प्रार्थना करें, क्योंकि उनके कंधों में पूरे भारत का बोझ है। जी हाँ, हर प्रकार से, सामाजिक दृष्टि से, मानसिक दृष्टि से, राजनीतिक दृष्टि से। और आप जानते हैं अच्छी तरह से हमारे चारों तरफ दूसरे जो आ, हमारे जो विरोधी हैं, दूसरे देश विरोधी, जैसे पाकिस्तान हुआ और चाइना हुआ और उत्तर और उत्तरी भारत पूर्वी भारत में तो हम ऐसे लोगों से घिरे हैं जो कभी भी हमारे देश में अटैक कर सकते हैं। तो हमें अपने जवानों के लिए प्रार्थना करना, हमारे भारतीय जवानों के लिए जो अपनी जान की बाजी लगा करके हमारे सरहद की रक्षा करते, ताकि हम यहाँ पर आराम से रह सकते हैं, हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं। अरे साहब, कुछ करने की ज़रूरत नहीं, लेकिन कम से कम हम प्रार्थना तो कर सकते हैं ना। तो हम प्रार्थना करेंगे और आज मैं इसी बात पर ध्यान दूँगा कि हम प्रार्थना करें, ठीक है। और कई विषय जो मैंने यहाँ पर लिख के रखा है, हम प्रार्थना करेंगे। और अगर आप चाहें तो इस ऑडियो को सुन सकते हैं और मन में अपने हाथों को, मन में प्रार्थना करें और हाथ, अपने हाथों को ऊपर उठा करके प्रभु के साथ, मेरे साथ हाँ में हाँ, आमीन में आमीन मिलाते चलिए। सो आइए, आज हमारा ये एपिसोड जो होगा प्रार्थना वाला होगा कि हम प्रार्थना करेंगे। पहले मैं धन्यवाद दूँगा और उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। प्रभु जी, हम धन्यवाद देते हैं इस सुंदर समय के लिए जब हम जो विश्वासी हैं, जो तेरे पुत्र और पुत्रियाँ कहलाते हैं, आज हम अपने दिल, दिमाग, व्यक्तित्व, हाथों को ऊपर उठा करके तुझको धन्यवाद देते हैं। जीवन के लिए धन्यवाद देते हैं, स्वास्थ्य के लिए धन्यवाद देते हैं, कपड़ों के लिए धन्यवाद देते हैं, शुद्ध हवा के लिए धन्यवाद देते हैं, खाने के लिए धन्यवाद देते हैं। अरे साहब, हम कितने कितने चीज़ों के लिए धन्यवाद दें, हम हजार चीज़ भी गिन लें प्रभु जी, लेकिन आ, वो बहुत कम हो जाएगा। लेकिन हम इन सब बातों के लिए, हम उद्धार के लिए भी धन्यवाद देते हैं प्रभु जी। तूने हमारे जीवन में उद्धार लाया और प्रभु यीशु मसीह के उद्धार के कारण जो हमारे जीवन में आया, हम स्वर्ग की राह में, हमारा जीवन बदल गया और हम इस पृथ्वी में एक यात्री के समान चल रहे हैं। हम धन्यवाद देते हैं। लेकिन इसी के साथ साथ प्रभु जी, जो कहर कोरोना का हमारे देश में, हमारे समाज में, हमारे परिवार में फैल चुका है और कितने लोग इस कोरोना वायरस से ग्रसित हैं, अस्पताल में हैं, अस्पताल में जगह नहीं है प्रभु जी, कैसे लोग तड़प रहे होंगे, हम आ, मैं तो नहीं समझ सकता। प्रभु जी, आज इससे पहले कि हम इनके लिए प्रार्थना करें, मैं अपने पापों को तेरे सामने रखता हूँ। हो सकता है मेरे, हमारे देव, हमारे विश्वासी के पापों के कारण, मेरे पापों के कारण ये कहर आया हुआ होगा, मुझे नहीं पता, लेकिन जो भी हो प्रभु जी, मैं अपने पापों को तेरे सामने मानता हूँ, जैसा दाऊद अपने पापों को मानता था और जब उसने भजन संहिता इक्यावन लिखा। सो प्रभु जी, हम अपने पापों को तेरे सामने मानते हैं और तेरा अनुग्रह हम पर बना रहे, हमारे देश पर बना रहे, हमारे समाज पर बना रहे और सचमुच में हमारा देश हील सके। जैसे तेरा वचन कहता है, यदि मेरे लोग जो मेरे कहलाते अपने पापों को माने और गलत राहों से मुड़ें और मेरी ओर देखें तो मैं उनको चंगाई दूँगा और उनके देश को जस का तस कर दूँगा। सो प्रभु जी, हम कन्फेस करते हैं। फिर प्रभु जी, हम विनती करते हैं अपने देश के लिए। हम धन्यवाद देते हैं हमारे प्रधानमंत्री जी के लिए, हमारे राष्ट्रपति जी के लिए, हमारे जो कैबिनेट के मिनिस्टर्स हैं दिल्ली में, जो सेंटर में, और उसके साथ साथ हमारे प्रदेश में पूरे जितने भी प्रदेश पाए जाते हैं उन सबों के चीफ मिनिस्टर के लिए, उनके डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के लिए प्रभु जी, और भी जो हमारे अधिकारी गण है, जैसा तेरा वचन कहता है कि हमें इनके लिए प्रार्थना करना है। प्रभु जी, आज मैं इनको तेरे सामने रखता हूँ और विनती करता हूँ कि तेरा अनुग्रह इनके ऊपर बना रहे, विशेष करके राष्ट्रपति जी के लिए और प्रधानमंत्री जी के लिए, कैबिनेट में मिनिस्टर्स के लिए, जो प्रभु जी पूरे देश की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी, जिम्मेदारी उनके कंधों पर है, हर प्रकार से गरीब को देखना है, देश को देखना है, और, और भी कुछ जो समस्याएँ आ जाती हैं उनको देखना है, विशेष करके जो आजकल बीमारी का जो कहर है उसको भी देखना है। सो प्रभु जी इनको बुद्धि दे, ये बुद्धि, इनको बुद्धि दिया जाए और तेरी ओर से इनके परिवार में अनुग्रह हो और ये तुझको जान सके। ये ये हम विनती करते प्रभु जी कि ये तुझे जान सके, ऐसी मेरी विनती है। उसके साथ साथ प्रभु जी मैं विनती करता हूँ हमारे लोकल सिटीज, जहाँ कहीं भी ये हम प्रार्थना सुन रहे हैं, जहाँ भी लोग इस वचन को सुन रहे हैं, प्रार्थना को सुन रहे हैं, उस शहर को प्रभु जी फिर से आ, आ, एक धार्मिकता की जीवन में लाकर खड़ा कर, लोग पश्चाताप करें, अपने पापों से फिरें और तेरी ओर वापस आ जाएं। अब मैं विशेष करके प्रभु जी विनती करता हूँ कोरोना वायरस के लिए, जो हमारे आ, आ, पूरे समाज में फैला हुआ है, पूरी दुनिया में फैला हुआ है, एक हाहाकार सा मचा हुआ है। हम विनती करते हैं प्रभु जी कि ये वायरस निकल जाए, यदि तेरी ऐसी इच्छा है। हो सकता है तेरा कुछ प्लान होगा जो हम अपने जो लिमिट माइंड है, हमारा जो मस्तिष्क है, आ, उस उसको हम नहीं समझ सकते हैं पूरी रीति से, लेकिन प्रभु आज मैं यीशु मसीह के नाम के द्वारा और हम जो सुन रहे हैं, हम इन सबों के द्वारा तो उससे हाथ जोड़ करके गिड़गिड़ा कर विनती करते हैं प्रभु जी कि ये कोरोना का वायरस निकल जाए और हमारा देश और हमारा पूरी दुनिया फिर से वापस जैसे पुराने नॉर्मल स्वाभाविक रूप में था वैसे आ जाए। उसके बाद प्रभु जी हम विनती करते हैं हमारे डॉक्टर्स के लिए, हमारे अस्पतालों के लिए, आ, हमारे आ, जो डॉक्टर्स लगे रहते हैं दिन रात अपने जान जोखिम में लगाए रहते हैं। मैंने ऐसे न्यूज़ में सुना प्रभु जी की कई डॉक्टर्स कोरोना से संक्रमित होकर के अपनी जान भी गंवा दिए। हम धन्यवाद देते हैं उन डॉक्टरों के लिए, उन हॉस्पिटलों के लिए जो इन मरीजों को लेते हैं और उनका देखभाल करते हैं। उन नर्सों को प्रभु जी हम तेरे सामने रखते हैं जो दिन रात इन पेशेंट्स के, इन मरीजों की देखभाल करते हैं, विशेष करके जो कोरोना से, वायरस से ग्रसित है प्रभु जी। इन अस्पताल में जितने भी अस्पताल प्रभु जी हमारे पूरे भारत में और पूरे दुनिया में, हम इन सभी अस्पतालों को जो सीएमओ हैं, चीफ मेडिकल ऑफिसर हैं और जो मुखिया हैं प्रभु जी, उनको बुद्धि दे कि किस प्रकार से अस्पताल को चला सकें। मेरी ऐसी विनती है प्रभु जी, हम साथ साथ विनती करते हैं हमारे जो पुलिस वाले हैं उनको भी सब देखना पड़ता है ऐसे मौके में जब लोग शायद सुनते नहीं है पुलिस वालों के। और कई बार हमने देखा प्रभु जी न्यूज़ में कि किस प्रकार से पुलिस और आम आदमी के बीच में झगड़ा हुआ, पथराव हुआ, जो बहुत ही गलत है। आज हम उन पुलिस वालों के लिए, उनके परिवार वालों के लिए विनती करते हैं कि होने दे प्रभु जी कि उनके, उनको भी तेरी ओर से संरक्षण मिले, क्योंकि वो भी दिन रात ड्यूटी करते रहते हैं और अपने परिवार को भी वो नहीं देख पाते जितना पूरे हमारे जो सिविल लोग हैं, जो हमारे नागरिक हैं, उनकी सेवा करते हैं, उनको बुद्धि दे और कि वो ठीक तरह से संयमी हो करके पूरे जो संचालन है पुलिस डिपार्टमेंट का कर सकें। फिर प्रभु जी हम अपने आर्मी जवानों के लिए विनती करते हैं जो देश के सरहदों में है, हमारे जो लास्ट पॉइंट है हमारे भारतवर्ष का, उसकी सरहदों में प्रभु जी दिन रात खड़े रहते हैं। कभी तो बहुत ज़्यादा ठंड है, तो कहीं गर्मी है, तो कहीं मौसम अच्छा नहीं है, तो कहीं खाना नहीं है। बहुत कठिन कठिन अवस्थाओं में जिसको मैं सोच भी नहीं सकता। प्रभु जी हम विनती करते हैं कि तेरा अनुग्रह इन पर बना रहे, हमारे देश के जवानों की रक्षा कर और होने दे कि जैसे वो हमारे देश की रक्षा करते हैं, होने दे कि उसी प्रकार से उनके परिवार की भी रक्षा हो सके। मैंने कई बार न्यूज़ में देखा कि कई हमारे जवान मारे गए, आतंकवादियों ने उनको उड़ा दिया गोली से। प्रभु जी दुख की बात है, हम इनके लिए, इनके परिवारों के लिए विनती करते हैं। जब देखते हैं कितने लोग बिलखते हैं, रोते हैं जब वो इनके मृतक शरीर को देखते हैं। प्रभु जी आज हम आर्मी के लिए, सेना के लिए विशेष करके विनती करते हैं। और भी ऐसे कई भी लोग हैं जो हेल्पर्स के रूप में हैं। आ, वो व्यक्ति जो हमारे गार्बेज को ले जाते हैं, गंदगी को हम सामने बाहर डालते हैं, बेचारे गार्बेज को डाल देते हैं, वो भी शायद ग्रसित हो सकते हैं। हम उनके उन, उनके लिए भी विनती करते हैं प्रभु। जो एम्बुलेंस गाड़ी चलाते हैं उनके लिए विनती करते हैं कि वो ठीक तरह से एम्बुलेंस को चढ़ाए और इस प्रकार की जो स्वास्थ्य सेवाएँ हैं वो सुचारू रूप से चल सके, क्योंकि ये जल्दी से जल्दी उन्हें अस्पताल पहुंचाना पड़ता है। मुझे नहीं पता अभी लॉर्ड राइट now अभी इसी समय हमारे देश में पता नहीं कहाँ पर कौन तड़प रहा होगा। ऐसे समयों में जहाँ पर आ, आ, लोग सोच रहे हैं कि शायद कोई गाड़ी आए, कोई मुसीबत में शायद हमारे लोग फंसे होंगे। हम विनती करते हैं जल्दी से जल्दी उन तक वो सहायता पहुंचाई जाए। हो सकता है कोई बिलक बिलक के रो रहे होंगे, कुछ ऐसी बात हो गई होगी। प्रभु जी हम उनको विनती करते हैं उनके लिए कि उनको तू शांति देना। और प्रभु जी विशेष करके हम विनती करते हैं हमारे पूरे देश के लिए एक ऐसा समय आ जाए प्रभु कि वो सच्चे परमेश्वर को पहचान सके। ओ लॉर्ड यीशु मसीह के नाम के द्वारा मैं अपने देश को तेरे हाथ में सौंपता, अपने भारतवर्ष को तेरे हाथ में सौंपता हूँ। हम अपने देश के लिए धन्यवाद देते हैं कि अभी भी आज़ादी है हमारे देश में कि हम आराधना कर सकते हैं मिल करके। हम उन सबों को तेरे हाथ में सौंपते हैं जो ये अथॉरिटी दिया। प्रभु जी फिर अंत में मैं विनती करता हूँ अपने लोगों के लिए जो तेरे कहलाते विश्वासी भाई बहन। मुझे नहीं पता, हो सकता कईयों का विश्वास डवाडोल हो गया हो, कईयों ने शायद अपने लोगों को खो दिया है, कई लोग शायद प्रार्थना भी कर रहे होंगे अपने आ, लोगों के लिए, आ, चाहे गरीब हो, धनी हो, परिवार हो, विशेष करके तेरे लोग जो तेरे बेटे और बेटियाँ हैं उनको भी हम तेरे हाथ में सौंपते हैं। विनती करते हैं प्रभु जी कि तेरा अगुवाई उनके जीवन में पूरी रीति से हो सके और हम हमारे लोग बढ़ सके प्रभु जी, प्रभु में, आत्मा में, शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से, सामाजिक रूप से, भावनात्मक रूप से और आत्मा में बढ़ते जाए, डिसाइपल बने प्रभु जी, चेला बनाए और दूसरों को भी चेला बनाए, दूसरों उनका जीवन एक आशीष का कारण बन जाए, वो दूसरों के लिए, दूसरों को वो सुसमाचार सुना सके, अपने पड़ोसियों को, अपने परिवार वालों को। सो प्रभु जी हम इन सब बातों को तेरे हाथ में सौंपते हैं और विनती करते हैं कि तू इन सब प्रार्थनाओं को सुन और ग्रहण कर, क्योंकि ये सब कुछ हम हमारे उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह के नाम के द्वारा मांगते हैं, आमीन। और आप सब भी बोलिए आमीन।
आ, मैं एक दो पद आपके सामने पढ़ूँगा। पाया जाता है दूसरा इतिहास, दूस मेरे ख्याल में दूसरा इतिहास है और उसका सात चौदह। सुनिए क्या लिखा हुआ है। बहुत अच्छा पद यहाँ लिखा हुआ है इसी प्रार्थना के विषय में। और यहाँ लिखा है, तब यदि मेरी प्रजा के लोग, तब यदि मेरी प्रजा के लोग जो मेरे कहलाते हैं, मेरे अर्थात प्रभु परमेश्वर यहोवा के कहलाए जाते हैं, प्रभु यीशु मसीह के कहलाए जाते हैं, जो मेरे कहलाए जाते हैं, दीन होकर प्रार्थना करे, हम्ब, हलीम, दीन होकर, ह्यूमिलिटी के साथ, दीनता के साथ, दीन होकर प्रार्थना करें, अपने सारे घमंड को निकाल दे, अपने सारे औधों को निकाल दे, अपने सारे पैसों को निकाल दे, अपने सारे जो चीज़ें हैं उसको निकाल दे, दीन होकर प्रार्थना करें और मेरे दर्शन के खोजी होकर अपनी बुरी चाल से फिरे। हाँ, ये भी बहुत ज़रूरी है। प्रार्थना तो हमें करना है, लेकिन ये भी देखना है कि भाई हमारे अगर कोई पाप है, बुरी चाल है, तो हम उसको कन्फेस करें, माने, पश्चाताप करें। इसीलिए मैंने शुरुआत में आपने सुना होगा, मैंने पश्चाताप किया दिल से, और लिखा हुआ है, मेरे दर्शन के खोजी होकर अपनी बुरी चाल से फिरें तो मैं स्वर्ग में से सुनकर, ये देखिए साहब, स्वर्ग में से सुनकर, आप बताइए स्वर्ग कितनी किलोमीटर ऊपर है? <laughs> हम नहीं बता सकते हैं। स्वर्ग यहीं पर है, स्वर्ग अनंत में है, कहीं हमें नहीं पता। स्वर्ग में जो परमेश्वर रहता है वो मेरी और आपकी प्रार्थना सुन करके, क्योंकि उसका दिल खुश हो जाएगा, वो खुश हो जाएगा, तब मैं स्वर्ग में से सुनकर उनका पाप क्षमा करूँगा। पहली बात क्या करूँगा? उनके पाप, मेरे पाप, आपके पाप क्षमा करूँगा और उनके देश को, उनके देश को ज्यों का त्यों कर दूँगा। अब से जो प्रार्थना इस स्थान में की जाएगी उस पर मेरी आँखें खुली और मेरे कान लगे रहेंगे। यह है साहब प्रभु परमेश्वर की प्रतिज्ञा, promise. This is the promise of God कि इस स्थान में की जाती उस पर मेरी आँखें खुली रहेगी और मेरे कान लगे रहेंगे। मेरे प्रियो, आइए हम इन बातों को ध्यान में रखें कि प्रभु परमेश्वर चाहता है कि हम कंटिन्यूअसली, आज तो हमने ऐसी प्रार्थना की एक, लेकिन आप एक काम कर सकते हैं, रोज़ रोज़ या हफ्ते में एक बार इस ऑडियो को प्ले करके ये, ये जो मैसेज जो मैं आपको दे रहा हूँ जिसमें लिखा हुआ है आइए हम प्रार्थना करें, तो इसको आप मेरे साथ आप प्रार्थना कर सकते हैं अपने परिवार के लिए, अपने समाज के लिए, अपने फ्रेंड्स के लिए, अपने कलीग्स के लिए, अपने सिटी शहर के लिए, अपने देश के लिए। पहली बात, ऑफ कोर्स दुनिया के लिए भी कर सकते हैं, लेकिन हमारा पहला हम घर हमारा भारतवर्ष, हमें उनको, उन चीज़ों, उन लोगों के लिए प्रार्थना करना है। तो लेकिन इसका एक ये है, जैसे मैंने शुरू में कहा, शर्त है कि हम अपने हाथों को साफ रखें, पवित्र रखें और अपने पापों से माफी मांगे, दूर करें जो भी बात है। तब हम परमेश्वर के खोजी होकर के, और किसी पास्टर या रेवरेंड और बड़े भाई या कोई ऐसे लोगों की नहीं, परमेश्वर के खोजी होकर के पाप से फिरें, तब लिखा हुआ है, मैं उनकी प्रार्थना सुन लूंगा और उनके शहर को, उनके देश को पहले जैसा कर दूंगा, उनको हील कर दूंगा, हमारे पापों को क्षमा कर देंगे। सो मेरे प्रियो, आइए हम इस इस प्रार्थना को हम दोहराएं, सिर्फ दोहराएं नहीं मुखाग्र रूप में, लेकिन हम आ, सोच समझ के, सोच समझ के हम इसको आ, सुने और उसके साथ आमीन बोलते जाएं। मैं आपके लिए पढ़ूंगा अंत में पहला कुरिन्थियों, पहला कुरिन्थियों और उसका चौदह अध्याय और पंद्रहवां पद क्या लिखा हुआ है, ध्यान से सुनिए। तो क्या करना चाहिए? मैं आत्मा से भी प्रार्थना करूंगा और बुद्धि से भी प्रार्थना करूंगा। मैं आत्मा से गाऊंगा और बुद्धि से भी गाऊंगा। सो वर्शिप हो या आराधना हो या प्रार्थना हो, हम आत्मा में प्रार्थना करें और बुद्धि से भी प्रार्थना करें कि हम ये देखें कि हम क्या प्रार्थना कर रहे हैं, है ना, कुछ ऐसे नहीं बक रहे हैं, मीनिंग के साथ, मतलब के साथ, ताकि हमारा ट्यून परमेश्वर के व्यक्तित्व से ट्यून हो सके पवित्र आत्मा में। परमेश्वर आपकी और मेरी इसमें अगुवाई करे।